राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपके पास कहीं से भी पैसा नहीं आ रहा है और आपको बहुत ही आर्थिक संकट है, तो फिर अगर आप ये उपाय करेंगे तो आपको अवश्य ही फ़ायदा होगा। कहीं ना कहीं से आपका कोई काम अवश्य ही बनेगा, कोई रास्ता खुलेगा और आपके घर में धन आएगा। आपको क्या करना है कि आपको शुक्रवार वाले दिन खीर बनानी है और उसे नौ कन्याओं को खिलाना है। एक एक कटोरी खीर नौ कन्याएं कन्याओं को दें और साथ में एक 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 हरी इलायची और साथ में दक्षिणा दें। ये कार्य आप शुक्रवार वाले दिन किसी भी समय कर सकते हैं। हो सके तो घर में ही कन्याओं को बुलाएं, नहीं तो मंदिर जाकर भी आप कन्याओं को खीर बांट सकते हैं। और ये खीर नौ कन्याओं को देकर साथ में दक्षिणा देनी है और उनके पांव स्पर्श करने हैं और उनसे आशीर्वाद लेना है। उन्हें बोलना है कि हमें हमारे सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दें। ऐसा अगर आप सात शुक्रवार करते हैं तो अवश्य ही माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होगी और आपके घर में धन आने का कोई ना कोई रास्ता अवश्य ही खुलेगा। और दूसरा उपाय है कि आप सात तरह का अनाज एक डिब्बे में डालकर रख लें। थोड़ा थोड़ा अनाज सात तरह का सारा मिलाकर एक डिब्बा भरकर रख लें और रोज़ वो थोड़ा थोड़ा जितनी आपकी समर्थ्या हो उतना लेकर कटोरी में या जितना भी आप डाल सकें पक्षियों को डालें। अगर आप पक्षियों को दाना डालेंगे तो अवश्य ही आपका कोई ना कोई कार्य सिद्ध होगा और आपके धन आने के मार्ग खुलेंगे। और आपको मंदिर में रोज़ शाम को अपने घर के मंदिर में शुक्रवार वाले दिन माता लक्ष्मी की मूर्ति के आगे या फोटो जो भी आपके घर में है, लेकिन उस फोटो में माँ लक्ष्मी खड़ी नहीं होनी चाहिए, माँ लक्ष्मी बैठी हुई होनी चाहिए। और जो माँ का चित्र होता है जिसमें हाथी भी हों तो वो चित्र बहुत ही अच्छा होता है।
वैसे आप किसी भी मूर्ति के आगे, माँ लक्ष्मी की मूर्ति के आगे घी का दीपक जलाएँ और माँ से प्रार्थना करें कि अवश्य ही माँ आप हमारे घर में पधारो। ये काम आपको शुक्रवार वाले दिन तो अवश्य ही करना है। वैसे आपको रोज ही शाम को घर के मंदिर में घी का दीपक अवश्य ही जलाना चाहिए। अगर रोज ऐसा नहीं कर सकते तो शुक्रवार वाले दिन तो अवश्य ही माँ लक्ष्मी की तस्वीर के आगे या मूर्ति के आगे घी का दीपक जलाकर उनकी आरती करनी चाहिए और मन से उन्हें अपने घर आने के लिए निमंत्रण देना चाहिए। तो माँ लक्ष्मी अवश्य ही हमारा निमंत्रण स्वीकार करती है और घर में आती है। कोई ना कोई रास्ता घर में वो सुख समृद्धि का अवश्य ही खोलती है। और हमें रोज ही शाम को अंधेरा होने के बाद अपने मुख्य द्वार के पास एक दीपक अवश्य ही जलाना चाहिए। और दीपक में वो दीपक हमें रोज ही नया लेना चाहिए, जैसे कि मिट्टी के दीपक होते हैं। अगर ऐसा संभव ना हो तो आटे का दीपक भी बनाकर रोज मुख्य दीवार, द्वार के पास जलाना चाहिए। इससे भी माँ लक्ष्मी का जो प्रवेश है हमारे घर में अवश्य ही होता है और दरिद्रता कभी भी घर में निवास नहीं करती और नेगेटिविटी भी ये दीपक जलाने से घर में नहीं आती। जैसे हम दिवाली को अपने घर के बाहर दीपक इसीलिए जलाते हैं कि माँ लक्ष्मी का प्रवेश हमारे घर में हो, उसी तरह ही ये दीपक रोज हमें एक अवश्य ही अपने घर के मुख्य दीवार, द्वार के पास अंधेरा होने के बाद जलाना चाहिए, जिससे कि माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद हमारे घर में बना रहता है और अवश्य ही माँ का प्रवेश हमारे घर में होता है। आशा है कि आपको मेरा वीडियो बहुत ही हेल्पफुल सिद्ध होगा। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। जय माता दी।